प्रिपेरिंग आउटपूट्स प्रिपेरिंग आउटपूट्स डॉक्यमेंट रिविईू या प्रूफिंग का एक बहुत आहम हिस्सा स्पेलिंग चेक भी है यानि अपने डॉकुमेंट में मौजूद इमला की गलतियों को देखना टाइपिंग के दौरान अक्सर ऐसे हो जाता है कि अलफाज के हिज्जे दुरुस्त नहीं होते कोई न कोई कोता ही हो ही जाती है और अगर डॉकुमेंट कई सफात पर मुश्तमिल हो तो फिर और बिमुहताद होना पड़ता है कि पूरे डॉकुमेंट की तफसील को मुकमल तौर पर चेक किया जाए इसलिए पब्लिशिंग हाउसेस जहां पर बड़ी तादात में डॉकुमेंट्स तयार होते हैं वहां खास तौर पर एडिटर्स और प्रूफ रीडर्स मौजूद होते हैं जो सिर्फ यही काम करते हैं एक वर्ड प्रसेसर को इस्तमाल करते हुए हमें एक बहुत बड़ी सहूलत हासिल है इस सहूलत को हम स्पैलिंग एंड ग्रामर चेक कहते हैं यह फीचर हमारी डॉकुमेंट में सी न सिर्फ स्पैलिंग मिस्टेक्स की निशान दही कर सकता है बलके इसके साथ साथ ग्रमाटिकल मिस्टेक्स के बारे में भी हमें बताता है जब हम एक डॉकुमेंट टाइप करते हैं तो वर्ड प्रोसेसर अपने अंदर मौजूद डिक्शनरी की मदद से हमारे तमाम टाइप कियेगे अलफास को चेक करता रहता है यह काम इंतहाई तेजी के साथ किया जा रहा होता है और हमें मैसूस भी नहीं होता जैसे ही हम कोई ऐसा लफ्स लिखते हैं जिसके स्पैलिंग्स दुरुस्त नहीं या जो इंग्लिश डिक्शनरी में मौजूद नहीं तो वर्ड प्रोसेसर फॉरण ऐसे अलफास के नीचे सुर्ख रंग की लाइन लगा देता है इसी तरह अगर किसी जुमले में ग्रामर के एतबार से कोई कमी हो तो भी उसकी निशान दही एक सब्स रंग की लाइन से कर दी जाती है Spelling and Grammar Check के Features की बतौलत हम बहुत आसानी से अपने डॉकुमेंट्स में मौजूद इमला की गलतियों और ग्रामर के एतबार से गलत जुमलों को ठीक कर सकते हैं आईए अब देखते हैं कि इन Features को कैसे इस्तिमाल किया जा सकता है हमारे सामने एक डॉकुमेंट मौजूद है जिसमें paragraph लिखा हुआ है इस paragraph में आपको अक्सर जगा पर सुर्ख और सब्स रंग से अलफाज अंडरलाइन हुए नजर आ रहे हैं सबसे पहली हम देखते हैं कि सुर्ख रंग से अंडरलाइनट अलफाज को कैसे दुरुस्त करना है ये सुर्ख अंडरलाइनट Spelling Mistake की निशान दही करती है Spelling Mistakes को दुरुस्त करने के दो तरीके हैं एक तो ये, कि हम Review की टैब में पहली Option, Spelling and Grammar के फीचर को इस्तिमाल करने, और दूसरा तरीका है, Mouse Pointer के Right Click के साथ, जो के आसान भी है और Interesting भी. आईए, पहले आसान तरीके को इस्तिमाल करके देखते हैं. यहां आपको लफ्स Which के Spelling गलत नजर आ रही हैं. इसमें W के बाद वाला H टाइप नहीं किया गया, जिसकी वज़ज़ से ये लफ्स दुरूस्त नहीं रहा. अगर हम इस लफ्स में H को टाइप कर दें, तो ये लफ्स ठीक हो जाएगा, लेकिन जरा ठहरिये. हम ये देखना चाहते हैं कि कम्प्यूटर हमें क्या मश्वरा दे रहा है, उसे इस लफ्स में क्या गलती नजर आ रही है. हम कम्प्यूटर की सजेशन देखने के लिए इस लफ्स पर राइट क्लिक करते हैं. एक मैन्यू ओपन हो गया है. इस मैन्यू में सबसे उपर आप पांच अलफाज बॉल्ड टेक्स्ट में देख रही हैं. ये पांच अलफाज विच की मुख्तलिफ शकली हैं. अब इन में से कौन सा दुरुस्त लफ्स इस जुमले में इस्तिमाल करना है? इसका फैसला कम्प्यूटर ने हम पर छोड़ दिया है. दरासल कम्प्यूटर एक गलत लफ्स को डिटेक्ट कर लेता है और डिक्शनरी में मौझूद इसकी मुख्तलिफ सूरतें भी आपको दिखा देता है. ये फैसला हमें खुद करना है कि लफ्स विच्च की कौन सी शकल यहां सूट करती है? हमारे ख्याल में जो लफ्स सही तौर पर इस जुमले में इस्तिमाल होता है, हम इस पर एक मरतबा लेफ्ट मौउस बटन से क्लिक कर लेती हैं. क्लिक करते ही स्पैलिंग मिस्टेक को ठीक कर दिया जाता है और सुर्फ रंग की लाइन भी खत्न हो जाती है. अब अगला लफ्स जो हमें नजर आ रहा है वो है फूल नगर का. आईए इस पर माउस पॉइंटर से राइट क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि मेन्यू में सबसे उपर लिखा है नो स्पैलिंग सेजेशन. आप सोच रही होंगे कि अगर कम्प्यूटर इस लफ्स को एक स्पैलिंग मिस्टेक कहता है तो फिर कोई सेजेशन क्यों नहीं दे रहा. किसी चीज़ को गलत तो उसी वक्त कहा जा सकता है जब उसका दुरुस्त वर्जन मालूम हो. दरसल, कम्प्यूटर इस वक्त आपको इस लफ्स के नीचे इसलिए सुर्ख लाइन दिखा रहा है क्यूंकि ये लफ्स डिक्शनरी में मौजूद ही नहीं. इसकी वज़ा ये है कि लफ्स एक जगा का नाम है और अक्सर नाम डिक्शनरी में शामिल नहीं होते. अगर आप भी अपना नाम एक डॉक्शनरी में टाइप करेंगे, तो उसे भी कम्प्यूटर एक स्पैलिंग मिस्टेक ही समझेगा, क्यूंकि वो इसकी डिक्शनरी में मौजूद नहीं. ऐसे अलफाज, जो कम्प्यूटर डिक्शनरी में मौजूद नहीं हम डिक्शनरी में एड करवा सकते हैं, ताके उन्हें अगली मरतबा एक स्पैलिंग मिस्टेक ना समझा जाए. इसका तरीका ये है, कि हम फूल नगर की लफ्ज पर मौज पॉइंटर ले जाकर एक मरतबा राइट क्लिक करती हैं. जो मैन्यू हमारे सामनी आ गया है, इसमें से हम एड टो डिक्शनरी की आप्शन पर क्लिक करती हैं. ये देखिए, सुरुख लाइन खत्म हो गई है. इसका मतलब ये है, कि फूल नगर का लफ्ज इस कम्प्यूटर की इंग्लिश डिक्शनरी में शामिल हो गया है, और आइंदा इस लफ्ज को as a spelling mistake consider नहीं किया जाएगा. दूसरी बात ये है, कि अगर अब हम फूल नगर का लफ्ज गलत स्पैलिंग्स के साथ टाइप करेंगे, तो फिर कम्प्यूटर हमें सही लफ्ज के बारे में गाइड भी करेगा, क्यूंकि अब ये लफ्ज कम्प्यूटर डिक्शनरी में महफूज है. अब आगे चलते हैं, आप देख रहे हैं, कि ये एक तवील जुमला है, जिसके नीचे सब्ज लाइन है. आप जानते हैं, कि ये सब्ज लाइन, ग्रेमेटिकल मिस्टेक की निशान दही करता है. इस जुमले पर मौस पॉइंटर से राइट क्लिक करके देखती हैं, कि कम्प्यूटर हमें क्या सेजेशन दे रहा है. आप देख रहे हैं, कि राइट क्लिक से जो मेन्यू हमारे सामने आया है, फ्रेक्मेंट कंसिडर रिवाइजिंग लिखा है. इसका मतलब ये है, कि कम्प सिचुएशन मार्क्स की जरूरत है, मसलन कॉमा या सेमिकॉलन ताके जुमला दुरुस्त हो जाए. लेकिन आप देख रहे हैं, कि जुमले में कॉमा इस्तमाल हुआ है, जिससे जुमला तो मतवाजन बन रहा है, फिर प्रॉब्लम कहा है? आपने नोट किया होगा, कि इस राइट क्लिक करते हैं, और देखते हैं, कि क्या सिजेशन मिलती हैं? यह देखिए, कम्प्यूटर ने हमें बताया है, कि यह लव्ज दरअसल, रेफर्स प्राइमेरली है, जो स्पेस न होने की वज़े से इकठा हो गया था, बहरहाल हम इसको दुरुस्त कर लेते हैं. आप सिर्फ एक स्पैलिंग मिस्टेक ने जुमले की ग्रिमाटिकल बैलेंस को भी डिस्टर्ब कर दिया था. हम कहना यह चाहते हैं, कि हमें दोनों का खयाल रखते हुए जुमले को दुरुस्त करना पड़ता है. लीजिए, हमने माउस पॉइंटर की मदद से स्पैलिंग एंड ग्रामर मिस्टेक को ठीक करने का तरीका देख लिया. अब चलते हैं उस आप्शन की तरफ जिसका जिक्र हमने पहले किया था, यानि रिव्यू की टैब में पहली आप्शन स्पैलिंग एंड ग्रामर के फीच आईए, इस बटन पर क्लिक करते हैं. बटन पर क्लिक करते ही, एक विंडो ओपन हो गई है, जिसका नाम English, US Spelling and Grammar लिखा नजर आ रहा है. इसका मतलब ही है, कि इस वक्त जो भी Spelling and Grammar Mistakes चेक की जाएंगी, वो American English Standards के मताबिक होंगी. इस विंडो में दो वाज़े हिस्से नजर आ रही हैं. एक बॉक्स उपर है, जिसमें हमारी डॉकुमेंट्स में मौझूद एक ऐसा जुमला दिखाया जा रहा है, जिसमें कोई गलती है, जबके नीचे वाले बॉक्स में Suggestions की लिस्ट है. हम पूरे जुमले को पढ़कर फैसला कर सकती हैं कि Suggestions में से कौनसी Option ज्यादा बेहतर है. जो Option दुरूस्त है, हम उस पर Left Mouse बटन से एक मरतबा क्लिक करके सेलेक्ट कर लेती हैं. जब ये चेकिंग मुकमल हो जाती है, तो हमारे सामने एक मैसेज आ जाता है कि Spelling and Grammar चेक मुकमल हो चुका है. जब हम Word Processing की मदद से एक डॉकमेंट तयार कर लेती हैं, तो इसका प्रिंटर की मदद से प्रिंट आउट भी ले सकती हैं. आपको मालूम है कि जो फाइल्स या डॉकमेंट्स हमारे कम्प्यूटर में सेव्ड हैं, इन्हें हम Soft Copy कहते हैं. जब हम इन फाइल्स या डॉकमेंट्स को प्रिंटर की मदद से पेपर पर प्रिंट कर लेते हैं, तो इन्हें Hard Copy या Print Out कहा जाता है. किसी भी डॉकमेंट्स का प्रिंट लेने से पहले, हम रेकमेंट्स करेंगे कि आप मुकम्मल तौर पर इसका रिव्यू कर लें. रिव्यू के दौरान, आप ये चेक कर लें कि आपने Page Size मुनासिब रखा है. तमाम टेक्स्ट आपकी मर्जी के मताबिक है. तमाम Page Margins सही सेट किये गए हैं. और किसी किसम की Spelling या Grammar Mistake नहीं है. इन सब चीजों को चेक करने के बाद, आप डॉकमेंट्स का प्रिंट ले सकते हैं. प्रिंट लेने से पहले, एक अच्छी प्रैक्टिस ये है, कि हम अपने डॉकमेंट्स का Print Preview देख लें. प्रिंट प्रिव्यू आप्शन के जरिये, हम अपने डॉकमेंट्स का मुआइना कर सकते हैं, कि प्रिंट आउट के बाद, वो कागस पर कैसा लगेगा. प्रिंट करने के लिए हम फाइल मैन्यू में जाकर, प्रिंट की आप्शन पर क्लिक करते हैं. अब हमारे सामने हमारा डॉकमेंट्स प्रिंट की आप्शन के साथ एक नई विंडो में नजर आ रहा है. आप देख रहे हैं कि दाए जानिब हमें डॉकमेंट्स के एक पेच का प्रिव्यू नजर आ रहा है. इसका साइस आपकी सहूलत के लिए छोटा कर दिया गया है ताकि आप अंदाजा कर सकें कि टेक्स्ट और इसके चारों जानिब मार्जन मुनासिब लग रही हैं या नहीं. आप डॉकमेंट के बागी सफात के नीचे दिये गए इन बटन्स को इस्तमाल करके देख सकते हैं. इसके अलावा अगर आपको पेच सेटिंग में कोई तबदिली करना हो तो बाइन तरफ नीचे दिये गए इस पेच सेटप के जरिए इसे ठीक कर सकते हैं. डॉकमेंट का प्रिंट प्रिव्यू देखने के बाद अब हम तैयार हैं कि इस डॉकमेंट का प्रिंट लिया जाए. इसके लिए हम उपर दिये गए प्रिंट के इस बटन पर क्लिक कर सकते हैं. जैसे ही हम इस बटन पर क्लिक करते हैं, तो डॉक्यमेंट का प्रिंट हमारे कंप्यूटर के साथ Attached Printer को भेज दिया जाता है जब हम बटन पर क्लिक करते हैं, तो फौरण ही प्रिंटिंग शुरू हो जाती है लेकिन ये भी तो मुम्किन है के आप सारे document का print नहीं लेना चाहते, बलक के आपको सिर्फ चन पेजिस का print चाहिए या आप इस पूरे document की एक से ज्यादा printed copies बनाना चाहते हैं. ऐसा करने के लिए हमें ज़रा तफसील के साथ print की options को देखना होगा. Print की Detail Options के लिए हम File Menu में मौझूद Print की Options पर क्लिक करते हैं क्लिक करते ही हमारे सामने एक Window Open हो जाती है जिसका नाम Print है इस Window में बहुत से Sections और Options हैं हम इनमें से चंद इंतहाई अहम Options को देखेंगे इस Window में सबसे पहली Printer का Section है जिसमें आपको एक Drop-Down List नजर आ रही है इस List में आपको इस Computer के साथ Attach Printer का नाम नजर आ रहा है आप अपने Computer के साथ जो भी Printer Attach या Install करेंगे उसका Model और नाम आपको इसी जगा नजर आएगा अगला Section Copies का है यहां मौजूद Box में हम Number of Copies को एक से ज़्यादा बढ़ा सकते हैं जितना Number हम यहां बताएंगे उतने ही Copies हमारी Document की Print के लिए तयार हो जाएंगी इसके बाद इस Window में Settings के नीचे Page Range का सेक्शन है जिसमें आपको एक Drop Down List नजर आ रही है इस लिस्ट में आपको Print All Pages, Print Current Page, Print Custom Range वगेरा की Options नजर आ रही है इसके इलावा Print Selection की Option भी मौझूद है इस वक्ट Print Selection की Option ग्रे कलर में नजर आ रही है जोके Disabled है आईए इन Options का मकसद देख ली सबसे पहली Print Tall Pages की Option है इस Option को Select करके अगर Print लिया जाए तो Document में मौझूद तमाम Pages का Print Out निकलेगा दूसरी Option Print Selection की है जोके अभी Disabled है यह Option आपको उस वक्ट Enabled मिलेगी जब आप अपनी Documents में से कुछ Portion को Select करके Print करवाना चाहें मसलन आपको सिर्फ एक Paragraph का Print लेना है इसके लिए सिर्फ उस Paragraph को Mouse Pointer से Select कर लें और फिर इस Print की Window को Open करें इस Selected Paragraph का Print लेने के लिए Print Selection की Option को Select करें और फिर Print का Button प्रेस कर दें ऐसा करने से सिर्फ Selected Paragraph का Print Out आपको मिल जाएगा तीसरी Option Print Crunt Page की है Crunt Page से मुराद वो पेश होता है जिस पर हमारा करसर मौचूद हो चोथी Option Print Custom Range की है इस Option के नीचे एक Box मौजूद है जिसमें हम इन Pages के Number टाइप करेंगे जिनका Print लेना मकसूद है हम यहां इस Text Box में दो तरह सी Page Number Range टाइप कर सकती है मसलन अगर हमें Page Number 3, 7 और 15 का Print लेना है तो हम ये तीनों Page Numbers इस Box में टाइप करेंगी और इनके दर्मियान कॉमा लगाया जाएगा इसी तरह अगर आपको जरूरत के मुताबिक Document में से Page Number 12 से लेकर 30 तक का Print लेना है तो आप ये दोनों Number इस Box में टाइप करेंगे लेकिन दर्मियान में हाइफन साइन या माइनस साइन लगाया जाएगा जैसा कि आप देख रहे हैं इस Print Window में हमारे पास एक और कारामत Option मौचूद है जिसके जर्ये हम अपने Documents की Odd या Even Pages का अलहदा-अलहदा Print ले सकती हैं आप देख रहे हैं कि यहां Print All Pages के सामने जो Drop Down List है उसमें Odd Pages और Even Pages की Options भी मौचूद है Odd और Even Page का Print हम उस वक लेती हैं जब हमें Paper के दोनों जाने प्रिंट आउट लेना हो अमोमन हम Pages की सिर्फ एक साइड पर ही प्रिंट लेते हैं ऐसा करने से तमाम Document के Pages चाहे वो Odd हो या Even सब एक ही तर्तीब में प्रिंट हो जाते हैं लेकिन जब हमें किताब की सुरत में Printing करना हो तो फिर हर पेज की दोनों साइड इस्तिमाल होंगी ऐसी सूरत में हम पहले तमाम Odd Pages की Printing कर लेते हैं और फिर उन Pages को पलट कर उनके Blank Sides पर तमाम Even Pages का Print ले लिया जाता है इस तरह से हमारी Document एक किताब की शकल इख्तियार कर लेती है जिसे हम फिर Bind भी करवा सकते हैं बहुत सारी दूसरी Options के इलावा एक Collated की Option भी मौझूद है Collate का मतलब होता है तर्तीब देना या Arrange करना Collate की Option दरसल हमारी Document की निकाले जाने वाली Copies की तर्तीब बदलने के लिए है आपको साथ ही कुछ Sample Page Icons के दो Sets नजर आ रही हैं जिन पर 1, 2, 3 लिखा है इसका मतलब यह है कि जब Document की Printing हो गई तो पहले एक सेट मुकमल निकलेगा और फिर दूसरा सेट मुकमल निकलेगा इन Sets में से Pages की तर्तीब हमें बिलकुल ठीक मिलेगी दूसरी Option में आप देख रही हैं कि पहले Page 1 का सेट है फिर 2 और फिर 3 का इस Sample का मतलब यह है कि जब हमारे Document के Multiple Print निकलेंगे तो पहले Page 1 की तमाम Copies निकलाएंगी और फिर उसके बाद Page 2 की तमाम Copies निकलेंगी इस तर्तीब से जो Printouts निकलेंगे उन पर फिर हमें खुद से एक-एक सफा अरेंज करके Document मुकमल करना होगा Collated के Section के निचे हमारे पास Orientation का Section है जिसमें दो Dropdown Lists है पहली Dropdown List Portrait Orientation की है इसको सेलेक्ट करने से हमारा Document अमूदी काघस पर प्रिंट होकर निकलेगा जैसा कि आप दाएं तरफ Preview में भी देख रहे हैं दूसरी Option Landscape Orientation है इस Option को सेलेक्ट करने से हमारा Document काघस पर मतवाजी शकल में प्रिंट होकर निकलेगा जैसा कि हम दाएं चाने Preview में देख रही हैं इन दूनों Options में से किसको सेलेक्ट करना चाहिए इसका दारो मदार हमारे Document में मौजूद टेक्स या तस्वीर पर मुनासर है अगला सेक्शन Page Size का है आपको याद होगा कि हमने शुरू के लेसन में Page Size के बारे में आपको बताया था हमने ये भी बताया था कि Document तयार करने से पहले Page Size की Setting कर लेनी चाहिए तो हमें सही Size के कागस पर प्रिंट लेने में दुश्वारी ना हो इस Drop Down Size में से हम Page का वो Size सेलेक्ट करेंगे जो Page Size हमने Document तयार करते हुए चूज किया था Next Option Page Margins की है यहाँ पर पहले से Ready Made Option अवेलिबल है हम अपनी मर्जी और जरूरत के मताबिक कोई भी Option सेलेक्ट कर सकते हैं इसके इलावा Custom Margins की Option को इस्तमाल करते हुए अपने Page की Settings को तबदील कर सकते हैं इससे हम Document के अंदर मौजूद Text के, दाएं, बाएं, नीचे और उपर से मुनासिब खाली जगा छोड़ सकते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं इससे अगली Option, Page per Sheet की है इसका मतलब यह है कि जब हम अपने Document का Print Out लें तो इसमें एक कागज के एक दरफ, Document के कितने सफे Print होना चाहिए पहली Drop Down List, One Page per Sheet की है जो इस वक्त आपको लिखा नज़र आ रहा है अगर List को Open करें, तो यहां आपको 16 Pages तक की Options नज़र आ रही है इन Options में से किसी की Selection करेंगे तो जो Print Out आपको मिलेंगे, इसमें एक ही Page के उपर आपको कई Pages श्रिंक करके Print दिया चाहेगा मसलन, अगर हम 4 Pages को Select करके Print के लिए कहेंगे तो जो Print Out आपको मिलेगा, उसमें एक ही Sheet के उपर 4 Pages का Text प्रिंट कर दिया जाएगा इस Drop Down List के आखिर में Scale to Paper Size की Option दी गई है ऐसा मुम्किन है कि आपने Page Size उस वक्त A4 Size के मताबिक सेट कर लिया मगर अब आपके पास Printing के लिए जो Pages हैं वो Letter Size के हैं तो दुश्वारी हो सकती है ऐसे मौके पर हम अपने पूरे Document का Page Size तबदील नहीं करती बलके Scale to Paper Size की Option इस्तिमाल करती हैं फर्स करें कि हमारा Document A4 Page Size के मताबिक तयार किया गया था मगर अब हमारे पास Print लेने के लिए जो Pages हैं वो Letter Size की हैं जो के निस्बतन छोटे होते हैं अब हम Paper Size में से Letter Size सेलेक्ट करती हैं और इस Dropdown List में से Scale to Paper Size की Option को सेलेक्ट करती हैं इसका फाइदा ये होगा कि A4 Size के मताबिक बना हुआ Document मामूली Adjustment के साथ Letter Size के Pages पर Print हो जाएगा Summary इस Lesson में आपने सीखा Document का Review और Proof Reading करना Spelling और Grammatical गलतियों को सही करने का तरीका अपने Document का Print Out लेने का तरीका और Print Out लेने की मुख्तिलिफ Options किसे सेसे साथ Letter Size एने में इस एक बना होगा के तक हैं